शिमारू के नई वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें विवेक यह मैं तुम्हारे फैमिली बिजनस का भी हिस्सा नहीं बन सकती और बाबा की बात का बुरा मन गई बात ऐसी नहीं तो पर कैसी बात है कि तुमने पहले कहा कि मा और बाबा को मेरा नौकरी करना पसंद नहीं है तो मैंने छोड़ दी अब अनू कम आनू जिस ट्राइट अंडस्टेंड यह देखो बाबा को पॉलिटिक्स और बिजनस में और तुंका बुलना बिल्कुल पसंद नहीं तुम्हें शादी के पहले ए और यह नहीं करना है अब मैं घर बैठे बैठे क्या करूं मुझ समझ में नहीं आ रहा है गो आउट सी फिर्म्स बीट फ्रेंज गर के काम है इंट्रेस्ट ले लो क्यों कम आन चरप अम वीटिंग फूर इन देडरू में अब बनवारी काका क्या बन रहा है आज पालक पनी आज मैं आपको एक दिश्ट बना कर खिलाती हूं मेरे ख्याल से हमारे घर में काफी नौकर चाहकर है जोहान खांदान की बहु की जगह किचन में नहीं है माजी क्या得 जब ड्रॉइं‌ग रूम में सामानि यदर से उधर रख रही थी आप वी ने मुझसे कहा था कि ये घर चालिस साल से ऐसा है और ऐसा ही रहेगा है अरब भी अ purpose दो भॉसिस ना तो ड्रॉइं और तो सिर्फ अपने पतियों के पिस्तर में एक दम महीन पीचता जैसे उसने पीची है वो उठाओ वो भी उठाओ कर अनुराधा कर आज रही है कि आप तो जांते हैं मेरे फ्रेंच का फोन अधा उन्हीं से मिलने जा रही हूँ सकता है शाम को लोड़ते वक्त लेट हो जाए वेव्यक को पता है ऑफस मेच फोन किया था वहां तो वह रहता नहीं उसका फोन आये तो कह दीजिगा कि मैं कि यह राइट नी लूग जो चीजें दूर से चमकते हैं पास आने पर उनकी चमक भीकी पड़ जाते हैं पहले आप अपनी किसमत पर भरोसा करके किसी एक इंसान से शादी करो फिर उसकी घर के काईदे कानून के हिसाब से एक नहीं जिन्दगी चीओ और अगर वो भी काफी नहों तो अपने पती की सारी बुराईयों को नजर अंदास करो और एक दिन पता चलता है कि आप अपनी पहचान खो चुके हैं यूफ लॉस्ट आइटेंटिटी अनू मैंने तुम्हें जितना भी जाना है ना तुम्हें जिंदगी में हर मुश्किल का सामना डटके किया है और मुझे पूरा विश्वास है कि आगे भी यही करते रहोगी इत्मी नान रखो ना बेब्स जैस्ट आफ पेशन्स ना पेशन्स पेशन्स कि अनुराथ है कि टाइम देखा आपने जी हां ताड़ी ग्यारा बच रहे हैं जी कोई वक्त है किसी शरीव घर की बहुके घर लोटने का कि विवेक आगया है वो लड़का है अब ठीक कहते हैं शादी के बाद भी उसका लड़कपन नहीं कि अ कि अच्छु इन दोनों को घर तक द्यान से चुड़के आना क्या है वो सावन को पब में मिलका मुझा फोन करना है एगे मैं एगे जल्ड आरे बेड़ बेड़ क्या हुआ अब दोना अब दक सुएने अरे जिस घर की बहुरात साड़े ग्यारा बजे लोटेगी महमाब आपको नीद आएगी क्या तुम्हारे लाग समझाने पर भी उसके तौर तरीके बदले नहीं है पुषाक देखो जो पहनती आजकल अरे मैं कहती हूं सक्ती से काम लो परना पानी सर्क्राइब कर दो क्यों तुमसे बात है करनी है कि बोलो कितनी बार तुम्हें वही बाते समझानी पड़ेगी कौंसी बाते कौंसी बाते इस घर के कुछ तौर तरीके हैं कितनी बार हम लोगों ने तुम्हें समझाए लेकिन तुम्हें कोई असर ही नहीं पड़ता अके तुम जाती क्या हो कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं तो अपने आपको बदर थी क्यों नहीं वाड़ोंटी चेंज शेल्फ डैवर्ट इसलिए कि मुझे तुम्हारे और तुम्हारे माबाप के डबल स्टैंडर्ट से सक्त नफरत है शादी के बाप तुम किसी भी तरह की जिंदगी जी हो उससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन मैं कुछ भी करूं तो चौहान खांदान की इज़त करती है अगर इज़ती बनानी थी ना विवेक तो ऐसी लड़की को घर ले आते जिसका पती रोज शराब पीकर बाहर किसी और के साथ होकर घर आए और वो उससे यह पूछने के बज़ाए कि वो कहां था उसके पैर सबाती है तुम्हारी मा की तरह तुमने मुझे थपड़ मारा विवेक तुमने मुझे पर हाथ उठाया विवेक तुमने अपने तरीके नहीं पठले तो मैं तुम्हें और मारूंगा संजें प्रूँ प्रूँ बाओ प्रूँ प्रूँ तो में तुम्हें गुण तुम्हें हो नहीं देख जो पती का थपड़ काकर किचिन में जक्कर होगी है यहां दो खना अगुण मैं आमें शॉछ आसावन को रोके रखना में अब भी पहुंचा आप मैं यह इस अब गुर्ड घ्यां हुए ताट आप क्या हुआ कुछ नहीं अब चिंदा मत करो मैं सब समाल हूंगा अरे कहां जा रहा है सावन को मिलना है पार्टी फंड के लिए सावन को मिलना है इस वक्त हरे सुन कि हमारी पार्टी फंड के लिए मुझे पैसा चाहिए एक हफ्ते का टाइम देता हूं तो समझा और वैसे भी तुम लोगों को हमारे ज़रुत पढ़ती ही रहती है अगर विक सावन ने अगर पैसा नहीं दिया तो उसके सारे के सारे टेंडर क्यांसल कर रहा हूं क्या रे जानता नहीं तू इसको कौन है यह है पॉलिटिसेन का लड़का है विवेक चवान नाम है इसका कहता क्या है बाहर बंद हो गया जाड़ी यहां से लेकिन सब्सक्राइब अब दो आगा है यह थाड़ी यह दो विश्की इस्कुज में आप बंद हो जो का सब्सक्राइब आपने अपको समझ्ट क्या हूँ, हर जगा तुम्हारी मनमाने चलेगी excuse me sir and behave yourself, आप हसे ज्यादा बोल रहो मैं आख्री बार कहता हूँ, I want my drink right now I'm sorry sir, आपको drink नही मिलेगा, I said we are closed you bitch अब क्या कर दिया तुने पताने यार का उसरा बने कहा निखाल दिया चल यहांसे चल और लगर विशुन मैं तुकन नमर में लड़के बिढ़के ऑँगे ना पकड़का अंदर डालना सिधा तो खेलकार जोदानमबर में देख अस्पिल तक पावार अधाच साल आधा तुम्हारा दिमाग तो ठीक है तुम्हें पता है तुमने किसके बेटे को अंदर करका चोहां साथ मैं क्या कर सकता था वो पवार ने अरेस्ट किया है अब पंच नामे में 25 विटनेस के सिंगनेचस हैं एक लड़की का खून हुआ है और यह उपर से इस साला पवार बिकाव नहीं है अफिलाल तो कुछ नहीं हो सकता अब यह कोट का मांगा है पंडित यह वकील को फोन लगा बोले दमाने की तैयारी करें अभी करता हूं लेकिन सब मैं मैं आपको बताता हूं कि यह का विटनेस पर किस किस ने दसकत की हैं मावार क्या अकेला आप सरह है अब तुम क्या कर रहें आप चिंदा मत आज़ा ठीक विवेग कहां है आए क्या जरुवत थी यह सब करने की क्या जरुवत थी पता नहीं है तुझे इलेक्शन सर्प है और तू अब गलती हो गए ना बाबा कि वह शुक्ला से कहकर मेरी बेल करवाओ और विटनेस और वह इंस्पेक्टर ना उसको खरीद लो बाहर निकलने का बाद सब संभाल लूंगा मैं जब बाहर निकल के सब ठीक कर दूँगा तू समझाएगा मुझे कि मुझे क्या करना है और तू कितनी बार समझाया तुझे की इस्तामा लेकर मत चला कर रास्ते में बेजा नहीं यह तेरे पास इस्तेमाल किया कर थोड़ा तो ठीक तो है ना ठीक हुमा तू चिंता मत कर कुछ अची दिनों की बात है इसके चेरी का रंग की उत्रा हुआ क्या हुआ इसको क्या किया है तेरे मरत ने अरे परी बार ऐसा ही होता है धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी मेरा मरत आते जाते रहता है ग्वैज जेल में महंद्र चोहन का पिल्ला है अब देखते हैं क्या करता है वो मलाम अजाद नगर दुलहन की द्रस सजा है दूला बने के लिए तैयार हो जाओ जादो जी साथ एक कटिंग बोल ठीके साथ क्यारे पवार आज तो बढ़ा खुश होगा दू मालूम बढ़ा कि विवेक चोहन की बेल एक बार फिर से मना ऊगई अगर मैं क्या कहता हूं कि चोहान साथ के वकील ने तुझे जो आफर दिया अरे माल ले शुकी रहेगा तू और चार ट्रांसफर तो तेरे पहले ही हो चुके सोच अरे जरा सोच वड़ी मुश्किल से पोस्टिंग मिलती है अरे कई पॉल्टिशन और बेग जैसे आद्वियों के लिए काम किया है मैंने एक बात बता रहाने पहले तेरी पोस्टिंग ग्रेंट पर पीला उस में थी ना नहीं मैंने सुनाया वहां बहुत बनाया तून्हें बहुत पैसा बनाया तुन्हें रंडियों के ब्लाउज में से पैसा निकालकर हपता ही कथा करता था तू अब शुन कभी शिंदे कभी पाठी कभी वह जवान इन नेताओं के तलवे चाकने से तो अच्छा है वहाँ पीला उसमें जाके भड़वागिरी शुरू कर दे बहुत माल कमाएगा कि यह वर्दी है तेरी रखेल का पल्लू नहीं समझा यह देख क्या दिखा है पढ़ना जानता है सद्रक्षन आया खला निकरान आया पढ़ मतलब मतलब जब तक मैं विवेक को सजा नहीं दिलवाता तब तक पाइल बन नहीं करूंगा समझा कि बड़े आपसूस की बात है जवांग साब आज फेर विवेक की बेल नहीं हो पाई कि चौदा दिन के लिए उसे जुडिशियल कस्टोडे में भेजा किया है साफ साफ बताओ हिरवानी चौदा दिनों बाद बेल के क्या चांसेज हैं जी बहुत मुश्किल है अगर उस दिन भी बेल रिजिक्ट होती है तो कम से कम चार-छे महिने के लिए तो वो अंदर गया अपने अच्छे खासे केरियर को बर्बाद कर दिया बेवकूप ने और उधर बेख कुछी से फूला नहीं समा रहा होगा क्या कहते हो यश्वक्त जी प्रॉब्लेम तो वाके बहुत बड़ी है आप तो पहले आना उसकर चुके हैं कि आप इलेक्शन नहीं लड़ेंगे इस बार तो मेरी भी समझ में नहीं आ रहा है कि करना क्या चलिए चोटा मू और बड़ी बात ना हो तो एक बात कहूं बोलिए अगर आपको कोई आपती ना हो तो आप अपनी बहु अनुरादा जी को एलेक्शन में क्यों नहीं खड़ा कर देते घर किसी घर में रह जाएगी और जहां तक विवेक जी की बात है दो चार महीने में भूली भाली जंता इस कांट को तो भूली जाएगी अगर अनुरादा जी तैयार हूं तो मैं बात कर लूगा है कमांड से आज तक तो सिर्प सुना था कि इंसान भी कभी कभी किर्गिट की तारा रंग बतलते हैं कि अज देख भी लिए देखो अनुरादा आप देख रही हूं बाबा सब देख रही हूं आपको तो बिस्नेस और पॉलिटिक्स में औरतों का बोलना पिल्कुल प्रसद नहीं था ना तो आप क्या हुआ वक्त की नदाकत को समझो बेटी अब अब कुछे दिन रह गए हैं एलेक्शन में और ये ये चौहान खांदान की इज़त और विवेक की इज़त का सवाल है और बेटा एक पतिव्रता औरत होने के नाते तुम्हारा ये फर्ज बनता है कि इस इज़त को संभालो तो आप चाहते हैं कि मैं पतिव्रता बनकर आपके बेटे की हरकतों को नजर अंदास करतूं और पॉलिटिक्स में उतर कर बली का बक्रा बच जाओं कल तक तो घर के बाहर कदम रखने के लिए मुझे आपकी इजासत लेनी पड़ती थी और आप वही अनुराधा चौहान चौराहे पर खड़े होकर सारी दुनिया के सामने वोटों की भीग मांगेगी उससे आपकी इसर को कोई फर्थ नहीं पड़ेगा वाह कि आपको बेटी एक बार जारा थंडे दिमाग से सोचो यह मेरी तुम से पर्सनल एक परस्ट है हाँ पड़े हाँ कि आपको बेटी दुम से एक परस्ट है कि लोग अपने सेलफिश इंट्रेस्स के लिए क्या क्या करते है उनके लिए कितना असान था कहना पॉलिटिक्स इस नौट में कप आफ ती मुझे कुछ समझ में नियारा में क्या करूं एक बात बताओ नो तुम ही तो कहती थी न कि तुम भूल चुकी हो कि तुमारा काहो खुली हवा में घूमने का अपनी पैचान पाने का देखो भूचा अपसें डाउंस तो हर एक की जिन्दगी में आते रहते हैं लेकिन जानती हूं बगवान ने इंसान को सबसे बड़ी चीज क्या दी है मौका मौका एक जिन्दगी जीने का कुछ कर दिखाने का बिग आप लोगों के अलावा अपने लिए भी किया है और दूसरी बात मैं आपकी पॉलिटिक्स की दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं जाती हूं उसकी तुम चिंता मत करो वेटी मुझे खुशी है कि तुमने चौहान खानदान की खातिरीय फैसला लिया है और जब तुमने फैसला ले लिया है तो त यहां तो हमें करना पड़ता है ना शुक्राजी यह तो है मैं आपको बाद में फून करता हूं कि यश्वंत को तुम जानती हो आज से तुम्हारा गुरू समान है देखो बेटी अगर राजनीती में जिन्दगी भर सार उठा कर चलना है तो पहले कुछ कदम जुक कर चलने होंगे यही नियम है राजनीती का यश्वंत जी आज से अनुराधा तुम्हारी जिम्मेदारी है तुम्हें के लगता है काम हो जाएगा मैंने नगर से बात कर लिए अब देख आई आनुराधारी आज से यह आपका ओफिस है और यह आपकी कुर्सी इस कुर्सी को ध्यान से देखिए यह कोई आम कुर्सी नहीं है कि इस कुर्सी पर बैठने की और ठिके रेने की आदत आपको पड़ गई तो राजनीतिका आपका सफर बहुत आसान हो जाएगा कि ज़िए तो इस लिए मैं आपको और कुछ लोगों से मिलवाता हूं आई कि प्लीज कम एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक इनक्यू इनसे मिलिये पार्टी के सीनियर लीडर्स है परवेश खान साफ इंदुबें अनन्द भाई देशाई रमेश दादा सोनावने और आप हैं मिलिन राव पाटेल आइए नमस्का आप हैं सुआसने भावे और रश्मिताई जोशी यह पार्टी की सिटिंग मेले हैं सबसे ज्यादा मार्जिन से जीतना है और आप हैं चंदू सुर्वे यंग डैशिंग कोर्परेटर फ़र्म किलक नगर परेशिंग आईए नमस्का अब यह फारुक नेपाली है और मुन्ना ठाकुर नमस्ते इनका रिल स्टेट का बहुत पर आई तेजवान भाई असलम चट्था एक मिलिट यश्वन और बेक्स आपको तो आप जाती है खुशाम दीड पार्टी में आपका स्वागत है शुक्रिया हरी शेट्टी बहुत बड़े होटेले रहें इनके 15 बार है इस शहर में मिस्टर कपाडिया आपकी इनके पारे में तो समझ में आता है लेकिन ये शारुक कपाडिया जैसे बिस्निसमेन और तारुक नेपाली और मुना ठाकुर जैसे गुंडे आई दिन अपने घपले और हतियाओं के वजह से अख़बारों की सुर्खियों में रहते हैं इनका हमारी पार्टी से क्या लेना होता है पैसा जो हमें बिजनेसमें देते हैं टाकत जो हमें फारुक ठाकु जैसे लोगों से मिलती है और इन दोनों चीजों का सही इस्तेमाल करने के लिए चाहिए होता है इमाग जो हमारे पास है तरही बीजिए कि यह के समतिए आप जाए धिस थे करना आप यहां समय थे यहां सब्सक्वां गरए अगया है इसको अलारे से बंदेगा एक है खालो यहां प्र रचीजों माल कर दिया अहिए अनुरादा चबन तुमागे बरो, हम तुमारे साथे कर दूषब कर दो दुमारे साथे कर दो कर दो कर दो हमारी पार्टी यानि की राष्ट्र जन एकता मंच भले ही ऑपोजिशन में रही हो लेकिन हमने बार बार आपकी जरूरतों को आपकी समस्यां को सरकार के सामने प्रत्थक्ष रूप में रखा है खबसूरत है पर विचारी का मरत तो जेल में है श्री महिंद्र चोहान ने पिछले चार साल में जो काम किया है वह आपके सामने तो है ही मैं उनकी बहू तो हूँ लेकिन उसके अलावा एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल भी इस औरत में दम नहीं है वेक वाली बात नहीं है और आपकी समस्यां को समझ कर आजाद नगर को रहने के लिए एक बहतर जगे बना सकती हूं मुझे आपका समर्थन चाहिए उसकी पूरी उमीद रखती हूं क्या बोलता मोहनलाल कि दमनी यार पकारे लिए मैं तो चला संदाज है अटना बाबा धन्यवाद सियासत की नहीं नहीं दूलन है दिरे दिरे सीख जाएगी धन्यवाद झाल